सभी साथियों को मेरा नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel OJASVI news updates पर। आज की वीडियो हम बात करते हैं एल टी जी आई सी के बारह हज़ार पदों पर अक्टूबर में विज्ञापन जारी करने की पूरी तैयारी आयोग कर चुका है। और सबसे बड़ी बात यह है कि प्रवक्ता के लिए तो अभी तक एम ए ही चाहिए, यानी कि पी जी ही मांगा है, अभी तक कोई शासन से आदेश नहीं आया है बी एड के लिए। लेकिन जो छः से लेकर दसवीं तक नियुक्ति होती है टी जी टी की, तो L T G I C T G T की नियुक्ति है, उसमें बी एड अनिवार्य है आपका। तो जो भी छात्र जिनका भी इस बार फाइनल ईयर था, यदि उनका वाइबा हो गया हो तो अपने कॉलेज यूनिवर्सिटी के माध्यम से पता करते रहें कि जल्द से जल्द उनका बी एड की मार्कशीट आ जाए, यानी जिनका इस बार बी ए फाइनल का बी एड फाइनल ईयर का एग्ज़ाम दिए हैं। क्योंकि यदि अक्टूबर में यदि भर्ती आती है तो मान लीजिए कि पच्चीस दिन समथिंग रहता है, तो ये अक्टूबर के पहले ही हफ्ते आ गया तो पच्चीस अक्टूबर तक मान लीजिए आप। तो इसलिए जो भी बी एड के कैंडिडेट हों वो हर हाल में अपने कॉलेज में दबाव बना के विश्वविद्यालय में जाए जैसे और अपना वाइबा करा के और हर हाल में अपना रिजल्ट निकलवा लें। क्योंकि आपको पता है कि जिस दिन विज्ञापन की लास्ट डेट होती है पच्चीस अक्टूबर है, तो पच्चीस अक्टूबर तक आपकी मार्कशीट में जो इशू डेट होता है वो पच्चीस लिखा होना चाहिए, तब तो काम चल जाएगा। और यदि इससे बाहर हुआ तो आपको समय नहीं मिलने वाला है। माध्यमिक समय दे देता है लेकिन लोक सेवा आयोग समय नहीं देगा, ये बात आप लोग को पता है। तो इसलिए हर हाल में किसी भी तरीके से आप लोग अक्टूबर तक, बीस अक्टूबर तक ही मार्कशीट अपना ले लें। हो सके जिनका वाइवा हो गया है वो कॉलेज में दबाव बना, जिससे विश्वविद्यालय तक दबाव बने और वो मार्कशीट उनका आ जाए। क्योंकि दो हज़ार अठारह के बाद ये भर्ती आई है और सात हज़ार आपको टी जी टी है, जिसमें से पाँच हज़ार आपका पी जी टी है, तो भर्ती काफ़ी है। इसके बाद फिर कब आएगी कोई संभावना नहीं है। और आप लोग पता है कि क्या हाल इसमें चल रहा है भर्तियों का, खास करके यूपी में। तो जैसा कि आपको बता दें, कल भी लोग आयोग गए थे तो वहाँ क्या वहाँ भी देख सकते हैं, ये कल का डेट है, देख सकते हैं यहाँ पे सत्रह सात जो ऊपर मोहर लगी हुई है, सत्रह सात की यानी कल की मोहर लगी है। कल प्रतियोगी छात्र गए थे और उनका विषय यही था, एल टी जांच की एवं प्रवक्ता के विज्ञापन की के जाने के संबंध में। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ देखते हैं, आपके संज्ञान में लाना चाहता हूँ। एल टी ग्रेड राजकीय एवं प्रवक्ता नए विज्ञापन के संबंध में एक मापन प्रस्तुत किया जा रहा है। इस पर सहानुभूति पूर्वक विचार करते हुए अतिशीघ्र विज्ञापन जारी करने का इस प्रकार किया जाए। यहाँ में सब मांगे भी हैं, इसका देख सकते हैं। पहला जो है एल टी राजकीय और जी आई सी समकक्ष अर्हता का जो विवाद है वो आपका ख़त्म हो चुका है, निदेशालय से भेजा जा चुका है। तो इस प्रकार से इसको जल्दी को भर्ती से निकाला जाए। और इस प्रकार से कुल दस मांगे छात्रों ने दिया था और उन दस मांगों में जो जो मेन था ई डब्ल्यू एस का आरक्षण के बारे में भी था, उनको भी तीन साल छूट दिया जाए। और जो वेटिंग है उनके लिए भी बात किया गया है, समकक्ष अर्हता का विवाद है। और यहाँ पे दिया है लोक सेवा आयोग को परिचित किया जा चुका है। जो मेन था कि शासन से जो लेटर था वो कल जब लड़के धरना दिए तो वहाँ बताएँ कि शासन से लेटर यूपी पीसीएस आयोग को आ चुका है, ठीक, आयोग को आ चुका है यूपी पीसीएस। तो मेन यही था, जब आदेश आ चुका है तो हर हाल में इनको भर्ती निकालना है, यदि नहीं आता है तो लड़के प्रतियोगी छात्र के अध्यक्ष और इसमें जो जुझारू नेता हैं शीतला प्रसाद ओझा जी ने कहा है, सख्त लहजे में चेतावनी दिया है कि यदि अक्टूबर तक भर्ती नहीं आती है तो छात्र एक बहुत बड़ा आंदोलन करेंगे। तो इस प्रकार से इस भर्ती को तो आना है अक्टूबर तक, नहीं तो आंदोलन होगा, क्योंकि सारी चीज़ें क्लियर हो चुकी, कुछ बचा नहीं है। और इन्होंने ये भी कहा कि जो कैलेंडर लोक सेवा आयोग जारी किया है, जो जारी देखिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा जो कैलेंडर जारी किया गया उसी में इसको भी ऐड किया जाए, न कि अलग से एक साल बाद किया जाए। और वहीं आर ओ आर ओ को भी भर्ती जारी कराने का है, यानी कि दोनों भर्ती अक्टूबर में आपको आने की चांसेस संभवतः पूरी हैं कि ये भर्ती दिसंबर तक आपकी आ जाएगा। और यहाँ देख सकते हैं कल की जो डेट था, कल की डेट यहाँ पे दिया गया था सत्रह नौ, और जो इस समय प्रतियोगी छात्र के काफ़ी जुझारू नेता हैं शीतला ओझा जी, बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं, जिससे कि छात्रों को काफ़ी उनका सपोर्ट मिल रहा है। तो कुल मिला के दस बिंदुओं पे उन्होंने चर्चा की है कि इन दस बिंदुओं को गंभीर से लिया जाए और जल्दी से विज्ञापन को निकाला जाए। और आज की बात करते हैं तो ये देख सकते हैं कि आज भी पेपर में दिया गया था, क्योंकि कल जब वहाँ पे हुआ तो आज भी पेपर में दिया गया था। तो यहाँ देख सकते हैं आप, शिक्षक भर्ती शुरू करने को ज्ञापन, राजकीय विद्यालयों में सहायक अध्यापक यानी एल टी जो बोलते हैं सहायक अध्यापक को पता है आप लोग को, एवं प्रवक्ता का अध्यादेश उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को मिलने के बावजूद भर्ती शुरू नहीं होने पर प्रतियोगी छात्रों में निराशा का माहौल है। और छात्रों के प्रतिनिधिमंडल ने शनिवार को आयोग के प्रशासनिक अधिकारियों से मुलाकात की। अफसरों ने बताया कि अफसरों ने बताया कि शासन से अर्हता संबंधित पत्र आयोग को मिल चुका है। देखिए, जो अपने पत्र दिखाया उसमें यही मांग की गई थी, तो अधिकारियों ने यही बताया कि आयोग से शासन से अर्हता संबंधित पत्र आयोग को मिल चुका है, यानी अब कोई भी एक भी स्टेप नहीं है जो कि कोई भी इसमें परेशानी है इनको भर्ती निकालने में। अक्टूबर में शिक्षक, देखिए अक्टूबर में शिक्षक भर्ती के विज्ञापन जारी होने की उम्मीद है, उम्मीद है, क्योंकि जब सारा चीज़ क्लियर है तो उम्मीद तो रहेगा ही, क्योंकि शीतला ओझा ने साफ साफ लफ्ज़ों में चेतावनी दी है कि यदि आप वैकेंसी नहीं निकालते हैं तो एक उग्र आंदोलन होगा, बहुत व्यापक स्तर पर होगा यूपी में। प्रतिनिधिमंडल ने ईडब्ल्यूएस के छात्रों को अनारक्षित वर्ग की तरह आयु में पाँच वर्ष की छूट देने की मांग भी की है। आप लोग को पता होगा कि चालीस साल एज रहती है इसकी, लेकिन वहीं ओबीसी एससी के लिए फोर्टी फाइव रहता है। तो इन दस बिंदुओं में एक मांग ये भी किया गया था कि ईडब्ल्यूएस के जो अभ्यर्थी हैं उनको भी फोर्टी फाइव पैंतालीस साल तक इनको भी शामिल किया जाए, यानी छूट दिया जाए। हालांकि मैं सुप्रीम कोर्ट में बात चल रहा अलग चीज़ है, लेकिन मांग में सबको देखा जाता है, हर वर्ग के आदमी को देखा जाता है। तो इस प्रकार से प्रतिनिधिमंडल ने शीतला ओझा, आशु मिश्रा शामिल रहे, सब शामिल रहे। तो इस प्रकार जान लीजिए कि भर्ती अब पूर्ण रूप से आनी है, क्लियर हो चुकी है। तो जितना हो सके लोगों को शेयर करिए। अब एकदम हमें नहीं कर रहे हैं क्लियर अक्टूबर में आई जाएगी, क्योंकि हमने बता भी दिया कि नहीं आएगा तो आंदोलन भी करेंगे हम लोग। तो इस प्रकार से जितना हो सके लोगों को शेयर करिए वीडियो को। और ख़ास करके सबसे बड़ी बात यही है, जिसका भी बीएड का भी फाइनल ईयर है वो जल्द से जल्द अपने कॉलेज में दबाव बन के और यूनिवर्सिटी तक दबाव बना के अपने रिजल्ट को जारी कराएं, जिससे कि यो इस भर्ती में सम्मिलित होने के योग्य बन सकें। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को हम यहीं एंड करते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।